हेलो नमस्कार, चलिए शुरू करते हैं REAL CRICKET 22। और यहाँ पे हम खेलेंगे क्विक मैच। और हमने पहला मैच खेला था जो इंडिया वर्सेस पाकिस्तान था, वो हम मैच हार चुके हैं। चलिए देखते हैं दूसरा मैच खेलते हैं। दूसरा मैच किसके साथ खेला जाए? Australia, England, New Zealand, South Africa. चलिए खेलते हैं। वेस्ट इंडीज़ के साथ T20 चल रहे हैं, तो अपना वेस्ट इंडीज़ के साथ T20 ही खेल लेते हैं एक। चलिए शुरू करते हैं। 2020 हार्ड कोर में ही खेलेंगे। रेन 50-75% और इसमें मॉर्निंग का ही समय रखते हैं क्योंकि मॉर्निंग में ही मैच हो रहे हैं वहाँ पे। और बॉलिंग हम 5 या 10 ओवर ही करेंगे, इससे ज़्यादा नहीं करेंगे। और वही टीम खिलाने की कोशिश करते हैं जो वहाँ पे खेल रही है अभी। चलिए देखते हैं कौन कौन से खेल रहे हैं खिलाड़ी, मेरे को तो याद भी नहीं आ रहा। पहले मैच में ठाकुर को खिलाया गया था या नहीं। अश्विन और रवि बिश्नोई। रवि बिश्नोई कहाँ हैं? रवि बिश्नोई तो है ही नहीं टीम के अंदर।
अरे रवि बिश्नोई कहाँ गए? आकाशदीप भी नहीं है तो फिर उसकी जगह किसको खिलाया जाए? रवि बिश्नोई भी नहीं है, उसकी जगह किसको खिलाया जाए? आकाशदीप की जगह चेतन सकरिया को ले लेते हैं और रवि बिश्नोई की जगह वरुण चक्रवर्ती को ही रहने देते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं, क्योंकि वो दोनों तो स्क्वाड में है ही नहीं। और इस टीम को भी चेंज करना पड़ेगा या फिर ऐसे ही खेलते हैं, क्योंकि सभी इसमें नहीं मिलने वाले, मेरे को पता है। चलिए इतने ही मिलने हैं, इससे ज़्यादा है भी नहीं अभी हमारे पास। अरे हमने किसे हटा दिया?
जेसन होल्डर तो हैं, चलिए इनके साथ खेलते हैं। जो नहीं मिल रहा चले तो क्या हुआ, खेलते हैं। और यहाँ पर टॉस का समय होता हुआ देखते हैं टॉस में क्या होता है। और यहाँ पे हम जाएंगे टेल्स के साथ। और यहाँ पे हम जीत चुके हैं टॉस, तो हम पहले बॉलिंग करना पसंद करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। यह दोनों टीम का लाइनअप। नेशनल एंथम को स्किप करते हैं। चलिए
स्वागत है आप सबका इस शानदार स्टेडियम में। अंपायर्स नई गेंद के साथ पिच की तरफ बढ़ते हुए, बल्लेबाज तैयार अपनी पहली गेंद का सामना करने के लिए। अच्छा शॉट पर सीधा फील्डर के हाथों में। बढ़िया फील्डिंग, गेंद पे चार्ज किया फील्डर ने। शॉट पर नियंत्रण नहीं रख पाए बल्लेबाज, आसानी से खेला एक रन के लिए। काफी मेहनत करनी पड़ी ये थ्रो कलेक्ट करने में। साधारण फील्डिंग, शायद दबाव महसूस कर रहे हैं खिलाड़ी। सही जगह पे मौजूद तो थे मगर शायद सतर्क नहीं। अच्छा शॉट पर सिंगल ही मिलेगा और सटीक थ्रो की अपेक्षा थी यहाँ पे।
सुंदर शॉट, गैप में सीधा 4 रन के लिए। तेज गेंदबाज को लाया गया है। दर्शकों ने बढ़िया माहौल बनाया है आज। क्वालिटी क्रिकेट जो देखने मिल रही है उन्हें। आसानी से खेला है 1 रन के लिए। आसानी से 2 रन मिल सकते हैं यहां। अच्छा शॉट, बस सिंगल ही मिलेगा। तेज गेंदबाजी को खेलना पसंद करते हैं ये बल्लेबाज। बढ़िया शॉट और गेंद सीधी बाउंड्री लाइन की तरफ जाती हुई। बल्लेबाज को यहां जोश में होश नहीं गंवाना चाहिए। सिंगल लेकर बल्लेबाज अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे हैं। स्पिनर आए अटैक में। गेंदबाज साइड चेंज करते हुए राउंड the wicket अब गेंदबाजी करेंगे। फील्डर्स के बीच के गैप्स ढूंढने में नाकामयाब यहां बल्लेबाज। आसानी से खेला 1 रन के लिए।
स्पिन गेंदबाजी खेलने के लिए क्रीज का बहुत अच्छा उपयोग करते हैं ये। निराशाजनक मिसफील्ड किया है, उंगलियों के बीच से निकल गई गेंद। खराब फील्डिंग, नाखुश होंगे अपने आप से। काफी सरलता से खेला था ये शॉट, पर सीधा फील्डर के पास। बढ़िया फील्डिंग, गेंद पे चार्ज किया फील्डर ने। अच्छा शॉट पर सीधा फील्डर के हाथों में। बढ़िया फील्डिंग, गेंद पे चार्ज किया फील्डर ने। गैप में खेल दिया है, क्या दूसरा रन चुरा पाएंगे? अब तेज गेंदबाज अटैक में। गेंदबाज साइड चेंज करते हुए राउंड the wicket अब गेंदबाजी करेंगे। जबरदस्त शॉट, कोई नहीं रोक पाएगा इस गेंद को बाउंड्री जाने से। जब ये मारना शुरू करते हैं तो इनको रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है। हवा में दे मारा है ये, और बॉल सीधा फील्डर के पास और ये आउट। इस विकेट की तलाश थी इन्हें। कैप्टन काफी खुश गेंदबाज से। खराब शॉट बल्लेबाज द्वारा और फील्डर के लिए एक आसान सा कैच। ओवर the wicket गेंदबाजी करने का निर्णय। फील्डरों के बीच गैप ढूंढने में कामयाब 4 रन के लिए। गेंदबाज को अपनी लाइन एंड लेंथ में थोड़ा अनुशासन दिखाना होगा। आसानी से खेला है 1 रन के लिए।
मौका गवाया। अंग्रेजी में कहते हैं कैचेस विन मैचेस। अब देखना दिलचस्प होगा कि इस गलती का मैच पर क्या प्रभाव पड़ सकता है। गैप में खेलने की अच्छी कोशिश, लेकिन फील्डर वहां मौजूद। धीमी गेंद इस पिच पे एक अच्छा विकल्प होगा। आसानी से खेला है एक रन के लिए। बढ़िया बैकअप, इसे कहते हैं गेम अवेयरनेस। काफी तेज दौड़ लगाई है पहले रन के लिए। क्या 2 रन मिलेंगे यहां पर? बेहतरीन रनिंग बिटवीन the wicket दोनों बल्लेबाजों के बीच। स्पिन गेंदबाजी खेलने के लिए क्रीज का बहुत अच्छा उपयोग करते हैं ये। अच्छा शॉट, बस सिंगल ही मिलेगा। वाइड थ्रो खिलाड़ी द्वारा। फील्डर्स के बीच के गैप्स ढूंढने में नाकामयाब यहां बल्लेबाज।
चलिए अब हम करते हैं ऑटो प्ले 10 ओवर, फिर लास्ट के 5 ओवर कराएंगे। चलिए यहाँ पे हो गया 15 ओवर में 108 पे 3। चलिए अब देखते हैं क्या होता है।
स्पिनर वापस आए हैं गेंदबाजी के लिए। बढ़िया फील्डिंग, गेंद पे चार्ज किया फील्डर ने। चौका, बेहतरीन शॉट बल्लेबाज द्वारा।
चलिए थोड़ी सी फील्डिंग करते हैं चेंज।
डीप एक्स्ट्रा कवर पर फील्डर लगाया है। बल्लेबाजों को अब बाउंड्रीज की आवश्यकता है ये रन रेट बढ़ाने के लिए। आसानी से खेला है एक रन के लिए। डीप एक्स्ट्रा कवर पर फील्डर लगाया है। अच्छा शॉट, बस सिंगल ही मिलेगा।
मिड ऑन को लॉन्ग ऑन की तरफ लाया गया है और ये आउट। बल्लेबाज गेंद को जमीन पर नहीं रख पाए और कैच दे बैठे। और ये आया इनका फेमस सल्यूट और दर्शक भी खुश। चतुराई से गेंदबाजी कर रहे हैं गेंदबाज। सिंगल लेकर बल्लेबाज अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे हैं। गेंदबाज अपने प्रिफर्ड एंड से गेंदबाजी करते हुए, किसी फील्डर को मौका नहीं वहां पर और गेंद सीधा सीमा रेखा के बाहर। गेंदबाजी में बदलाव, तेज गेंदबाज वापस आते हुए। बल्लेबाज को यहां जोश में होश नहीं गंवाना चाहिए। आसानी से खेला एक रन के लिए। फाइन लेग पे कोई फील्डर नहीं, गेंदबाजी ऑफ स्टंप के बाहर रखनी होगी अब। जबरदस्त शॉट, कोई नहीं रोक पाएगा इस गेंद को बाउंड्री जाने से। बढ़िया अर्धशतक, खूबसूरत शॉट्स देखने मिले इस पारी में। अंतिम ओवर्स के लिए विकेट्स को हाथ में रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। अच्छा शॉट, बस सिंगल ही मिलेगा।
तगड़ा शॉट, कॉन्फिडेंस से भरपूर। मिड ऑन पे भी फील्डर लगाया गया है। जब ये मारना शुरू करते हैं तो इनको रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है। बहुत ही लंबा और ऊंचा शॉट लगाया है, 6 रन। देखना होगा क्या गेंदबाज शॉर्ट पिच गेंद की कोशिश करेंगे इस पिच पे। सिंगल लेकर बल्लेबाज अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे हैं। तेज गेंदबाज को लाया गया है दूसरे छोर से। दमदार शॉट और ये छक्का गैप में खेल दिया है। क्या दूसरा रन चुरा पाएंगे? बहुत ही शानदार प्लेसमेंट और 4 रन मिलेंगे यहां पर।
जब ये फुल फॉर्म में होते हैं गेंदबाजों के छक्के छुड़ा देते हैं। फील्डरों के बीच गैप ढूंढने में कामयाब 4 रन के लिए। दर्शकों ने बढ़िया माहौल बनाया है आज। क्वालिटी क्रिकेट जो देखने मिल रही है उन्हें। अच्छा शॉट है ये, बहुत ही अच्छा शॉट और गेंद सीधा सीमा रेखा के बाहर। गेंदबाज साइड चेंज करते हुए राउंड the wicket अब गेंदबाजी करेंगे। आसानी से खेला है 1 रन के लिए। स्पिन गेंदबाज वापस आते हुए स्पिन गेंदबाजी खेलने के लिए क्रीज का बहुत अच्छा उपयोग करते हैं ये। आसानी से खेला है 1 रन के लिए। क्या ये इस 50 को एक बड़ी पारी में तब्दील कर पाएंगे? चलो देखते हैं। अच्छा शॉट, 2 रन मिल सकते हैं यहां। किसी भी फॉर्मेट में सिंगल्स और डबल्स सबसे महत्वपूर्ण होते हैं। अच्छा शॉट, बस सिंगल ही मिलेगा और सटीक थ्रो की अपेक्षा थी यहां पे। वाह, क्या कड़क शॉट मारा है। दोनों ही बल्लेबाज अब सेट हो चुके हैं क्रीज पर। दोनों ने पिच को अच्छी तरह समझ लिया है। मिल गया विकेट। वाह, किस तेजी के साथ कैच पकड़ा है खिलाड़ी ने। ऐसा लगा मानो बिजली की रफ्तार है इनके पास।
हाफ चांस को सफलता में कैसे तब्दील किया जाता है, इसका बढ़िया उदाहरण दिया है इन्होंने। गजब का कैच। नए बल्लेबाज को स्ट्राइक पे रखने की बहुत कोशिश करेंगे ये कप्तान। सिंगल लेकर बल्लेबाज अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे हैं। गेंदबाजी में बदलाव, तेज गेंदबाज वापस आते हुए। कप्तान ने अपने रिसोर्सेज को बहुत अच्छी तरह से यूज किया है। आसानी से खेला है एक रन के लिए। अच्छा थ्रो फील्डर का, तेज और बिल्कुल ठिकाने पे। कैच ड्रॉप, मौका बनाया जरूर था गेंदबाज ने, लेकिन फील्डर ने निराश कर दिया। अपने फील्डिंग का स्तर और बेहतर करना चाहेंगे। अच्छा शॉट, बस सिंगल ही मिलेगा। स्टंप्स के बहुत करीब थी ये थ्रो, बढ़िया फील्डिंग। स्टेडियम दर्शकों से पूरी तरह से भरा हुआ है और क्रिकेट का आनंद उठा रहे हैं। बल्ले के बीच से निकला ये शॉट क्राउड में जा गिरेगा। तेज गेंदबाजी को खेलना पसंद करते हैं ये बल्लेबाज। बहुत ही शानदार प्लेसमेंट और 4 रन मिलेंगे यहां पर। ये रही पारी की आखिरी गेंद आपके सामने और ये 6 रन। दर्शकों में किसी को लेना पड़ेगा ये कैच।
ये रही पारी की आखिरी गेंद आपके सामने। बढ़िया कैच पर कोई फायदा नहीं, ये गेंद फ्री हिट थी। इनिंग्स की समाप्ति, सलामी बल्लेबाजों को जल्दी पैड अप करके वापस क्रीज पर उतरना होगा।
और यहाँ पे बहुत ही बड़ा टारगेट मिला है, देखिए चेस कर पाते हैं या नहीं। रोहित शर्मा और सूर्य कुमार यादव उतरते हैं।
तो लक्ष्य हमारे सामने है, देखते हैं क्या इस लक्ष्य को ये बैटिंग टीम पूरा कर सकती है या नहीं। ओपनर्स फील्ड में आते हुए दर्शक पूरे जोश से उनका स्वागत करते हुए, सब तैयार इनिंग्स की पहली गेंद के लिए। शानदार शॉट, दिल खुश हो गया ये शॉट देखकर। सुंदर टाइमिंग के साथ ये शॉट खेला यहां बल्लेबाज ने। बल्लेबाजों ने बहुत ही अच्छा रन रेट मेंटेन किया अब तक। बढ़िया शॉट, टाइमिंग इतनी अच्छी नहीं, 3 रन मिल सकते हैं यहां पर। स्टंप्स के बहुत करीब थी ये थ्रो, बढ़िया फील्डिंग। तेज करारा शॉट 4 रन के लिए, क्या खूब टाइमिंग थी। दर्शकों ने बढ़िया माहौल बनाया है आज, क्वालिटी क्रिकेट जो देखने मिल रही है उन्हें। काफी नजदीकी मामला, लेकिन अंपायर ने दिया not out.
और वो अंपायर के डिसीजन से सहमत है। ठीक से टाइम नहीं कर पाए वहां। जबरदस्त अपील, हिचकिचाहट दोनों बल्लेबाजों के बीच, शायद सुरक्षित होंगे यहां। लॉन्ग लेग लग गया है, शॉर्ट बॉल की उम्मीद कर रहे होंगे बल्लेबाज। फील्डर मौजूद नहीं है इस दिशा में, रन जरूर मिलेंगे बल्लेबाज को। तेज गेंदबाज को लाया गया है। बल्लेबाज अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं। जबरदस्त थ्रो, सीधा विकेट्स पे मारा है। बढ़िया 4 रन, गेंद बल्ले से लगते ही उसका परिणाम तय था। जब ये मारना शुरू करते हैं तो इनको रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है। आसानी से 2 रन मिल सकते हैं यहां। काफी मेहनत करनी पड़ी ये थ्रो कलेक्ट करने में। ये पिच मेरे हिसाब से काफी बैलेंस लग रही है बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों के लिए। किसी फील्डर को मौका नहीं वहां पर और गेंद सीधा सीमा रेखा के बाहर। बल्लेबाज अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं। बल्लेबाज के फुटवर्क पे सवाल उठाते हुए गेंदबाजी बहुत ही बढ़िया। बल्लेबाज पिछली गेंद पे बड़े अनकंफर्टेबल लगे। बढ़िया गेंद, बिल्कुल कनेक्ट नहीं कर पाए बल्लेबाज।
बल्लेबाज जरूर पिछली गेंद के बारे में सोच रहे होंगे। और ये मैक्सिमम गेंद जाएगी बाउंड्री के ऊपर से छक्के के लिए। स्टेडियम दर्शकों से पूरी तरह से भरा हुआ है और क्रिकेट का आनंद उठा रहे हैं। रन्स मिलेंगे यहां पे, गैप में खेला है बल्लेबाज ने। बढ़िया थ्रो, स्टंप्स के बेहद करीब। जब ये मारना शुरू करते हैं तो इनको रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है। ओ, नजाकत भरा ये शॉट, फास्ट आउटफील्ड, 4 रन मिलेंगे। जब ये फुल फॉर्म में होते हैं गेंदबाजों के छक्के छुड़ा देते हैं। सुंदर शॉट, गैप में सीधा 4 रन के लिए। दर्शकों ने बढ़िया माहौल बनाया है आज। क्वालिटी क्रिकेट जो देखने मिल रही है उन्हें। तेज करारा शॉट 4 रन के लिए, क्या खूब टाइमिंग थी। नो बॉल का इशारा, बल्लेबाज को मिलेगी आप फ्री हिट। धमाकेदार बल्लेबाजी का प्रदर्शन दोनों बल्लेबाज द्वारा अपनी टीम को काफी मजबूत स्थिति में लाके रख दिया इन्होंने। चलिए देखते हैं क्या बल्लेबाज इस फ्री हिट को कैश इन कर पाएंगे। हवा में खेला है ये शॉट, काफी तेज दौड़ लगाई है पहले रन के लिए। क्या 2 रन मिलेंगे यहां पर? और सटीक थ्रो की अपेक्षा थी यहां पे।
लॉन्ग लेग लग गया है, शॉर्ट बॉल की उम्मीद कर रहे होंगे बल्लेबाज। आसानी से खेला एक रन के लिए। बढ़िया थ्रो, स्टंप्स के बेहद करीब। किसी भी फॉर्मेट में सिंगल्स और डबल्स सबसे महत्वपूर्ण होते हैं। सुंदर शॉट, गैप में सीधा 4 रन के लिए। विश्वास भरा शॉट था ये, अच्छी बल्लेबाजी। बल्लेबाज को यहां जोश में होश नहीं गंवाना चाहिए। उठा के मारा है। धीमी गेंद इस पिच पे एक अच्छा विकल्प होगा। शानदार शॉट, दिल खुश हो गया ये शॉट देखकर। सुंदर टाइमिंग के साथ ये शॉट खेला यहां बल्लेबाज ने। वाह, क्या कड़क शॉट मारा है। बढ़िया फॉर्म में लग रहे हैं बल्लेबाज। पूरी ताकत से खेला गया ये शॉट और ये पूरे 6 रन।
किसी फील्डर को मौका नहीं वहां पर और गेंद सीधा सीमा रेखा के बाहर। गेंदबाज को अपनी लाइन एंड लेंथ में थोड़ा अनुशासन दिखाना होगा। बढ़िया खेला, आसानी से 2 रन मिल सकते हैं। अच्छा कवर किया ये थ्रो को, बहुमूल्य रन बचाया अपनी टीम के लिए। ठीक से टाइम नहीं कर पाए वहां। बल्ले के बीच से निकला ये शॉट, क्राउड में जा गिरेगा। इसके साथ इनके 50 रन पूरे। क्या ये इस 50 को एक बड़ी पारी में तब्दील कर पाएंगे? चलो देखते हैं। और ये बॉल बल्ले पे लगने के बावजूद आउट हुए बल्लेबाज। काफी निराश लग रहे हैं। अगली पारी में कोशिश करेंगे कि ऐसी गलती फिर ना दोहराए। कहना होगा कि यहां पर शॉट सिलेक्शन बेहतर हो सकता था। क्वालिटी गेंदबाजी, कप्तान की फील्ड प्लेसमेंट भी काफी अच्छी रही है। अच्छा शॉट है ये, बहुत ही अच्छा शॉट और गेंद सीधा सीमा रेखा के बाहर। देखते हैं स्पिनर को इस पिच पर कितना परचेस मिलता है। बल्लेबाज अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं। बहुत ही शानदार प्लेसमेंट और 4 रन मिलेंगे यहां पर।
बल्लेबाज को यहां जोश में होश नहीं गंवाना चाहिए। बढ़िया 4 रन, गेंद बल्ले से लगते ही उसका परिणाम तय था। कमाल के 50 रन, पूरी सूझबूझ के साथ खेला इस पारी को। जब ये मारना शुरू करते हैं तो इनको रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है। अच्छा शॉट, 2 रन मिल सकते हैं यहां। हवा में खेला है ये शॉट, अच्छी गेंद और आउट, बिल्कुल टाइम नहीं कर पाए बल्लेबाज। बल्लेबाज पेविलियन का लंबा रास्ता तय करते हुए अच्छी एक्यूरेसी दिखा रहे हैं गेंदबाज अपने स्पेल में। गेंद लगी स्टंप्स पर और बल्लेबाज को जाना पड़ेगा वापस पेविलियन। और ये गेंदबाज अपनी अंदाज में सेलिब्रेट करते हुए, और ये बॉल जैसा आप देख रहे हैं बल्लेबाज गेंद की लाइन में आने में नाकामयाब। अपनी पारी की शुरुआत में संभल कर खेलना होगा बल्लेबाज को। आसानी से खेला है 1 रन के लिए। खराब फील्डिंग, फील्डिंग का स्तर बेहतर रखना होगा खिलाड़ियों को। तेज गेंदबाज को लाया गया है दूसरे छोर से। पावर प्ले की समाप्ति, कप्तान अब 2 से ज्यादा फील्डर्स 30 यार्ड सर्कल के बाहर रख सकते हैं। बढ़िया बॉलिंग, बल्लेबाज को परेशानी में डाल रहे हैं यहां पर। गेंदबाज अच्छी लय में लग रहे हैं, क्या ये विकेट ले पाएंगे? चलिए देखते हैं। बल्लेबाज को बिल्कुल आइडिया नहीं था उस गेंद को कैसे खेले। बल्लेबाज जरूर पिछली गेंद के बारे में सोच रहे होंगे।
आसानी से खेला एक रन के लिए। खूबसूरत थ्रो, बिल्कुल स्टंप्स के ऊपर। देखना होगा क्या गेंदबाज शॉर्ट पिच गेंद की कोशिश करेंगे इस पिच पे। वाह, मजा आया ये विकेट देख के, कमाल की गेंदबाजी। और ये आया इनका फेमस सैल्यूट और दर्शक भी खुश। चतुराई से गेंदबाजी कर रहे हैं गेंदबाज। अच्छा शॉट, बस सिंगल ही मिलेगा। बढ़िया फील्डिंग, दबाव बनाए रखना बहुत जरूरी। बढ़िया फील्डिंग, गेंद पे चार्ज किया फील्डर ने। शानदार शॉट, गेंद सीधी बाउंड्री लाइन की तरफ जाती हुई। लेंथ काफी जल्दी पिक की वहां पर बल्लेबाज ने। बल्लेबाज अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं। शॉट पर नियंत्रण नहीं रख पाए बल्लेबाज। स्पिन गेंदबाजी खेलने के लिए क्रीज का बहुत अच्छा उपयोग करते हैं ये। गैप में खेल दिया है, क्या दूसरा रन चुरा पाएंगे? कप्तान ने अपने रिसोर्सेज को बहुत अच्छी तरह से यूज किया है। आसानी से खेला है एक रन के लिए। स्टेडियम दर्शकों से पूरी तरह से भरा हुआ है और क्रिकेट का आनंद उठा रहे हैं। अच्छा शॉट, बस सिंगल ही मिलेगा।
सिंगल लेकर बल्लेबाज अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे हैं। बहुत अच्छी रनिंग बिटवीन the wickets. किसी भी फॉर्मेट में सिंगल्स और डबल्स सबसे महत्वपूर्ण होते हैं। हवा में दे मारा है ये। अच्छा थ्रो फील्डर का, तेज और बिल्कुल ठिकाने पे। आसानी से खेला है एक रन के लिए। अच्छा शॉट, बस सिंगल ही मिलेगा। बल्लेबाज के फुटवर्क पे सवाल उठाते हुए गेंदबाजी बहुत ही बढ़िया। बल्लेबाज पिछली गेंद पे बड़े अनकंफर्टेबल लगे। खराब शॉट सिलेक्शन, बिल्कुल समझ नहीं पाए गेंद को। बड़े शॉट मारने के पहले बल्लेबाज को पिच पर थोड़ा समय बिताना होगा। ओ जबरदस्त गेंदबाजी, ऐसी बॉलिंग को खेलना नामुमकिन। बल्लेबाज जरूर पिछली गेंद के बारे में सोच रहे होंगे। पूरी तरह से चूक गए, बढ़िया गेंदबाजी। बल्लेबाज पिछली गेंद पे बड़े अनकंफर्टेबल लगे। आसानी से खेला एक रन के लिए।
अच्छा शॉट, 2 रन मिल सकते हैं यहां। बहुत सुंदर खूबसूरत शॉट, 4 रन के लिए। दर्शकों ने बढ़िया माहौल बनाया है आज। क्वालिटी क्रिकेट जो देखने मिल रही है उन्हें। 4 रन, मौका मिला और कैश इन किया बल्लेबाज ने। बढ़िया फॉर्म में लग रहे हैं बल्लेबाज। अच्छा शॉट, बस सिंगल ही मिलेगा। लॉन्ग लेग लग गया है, शॉर्ट बॉल की उम्मीद कर रहे होंगे बल्लेबाज। आसानी से खेला 1 रन के लिए। बल्लेबाज को बिल्कुल आइडिया नहीं था उस गेंद को कैसे खेले। बल्लेबाज जरूर पिछली गेंद के बारे में सोच रहे होंगे। और ये गेंद हवा में, वाह क्या क्लीन बैट स्विंग, 6 रन। लेकिन अंपायर ने दिया not out.
और वो अंपायर के डिसीजन से सहमत है। देखना होगा क्या गेंदबाज शॉर्ट पिच गेंद की कोशिश करेंगे इस पिच पे। तेज करारा शॉट 4 रन के लिए, क्या खूब टाइमिंग थी। दर्शकों ने बढ़िया माहौल बनाया है आज। क्वालिटी क्रिकेट जो देखने मिल रही है उन्हें। आसानी से खेला है 1 रन के लिए। ये पिच मेरे हिसाब से काफी बैलेंस लग रही है बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों के लिए। बढ़िया प्लेसमेंट, कुछ रन जरूर मिलेंगे बल्लेबाज को। दोनों ही बल्लेबाज अब सेट हो चुके हैं क्रीज पर। दोनों ने पिच को अच्छी तरह समझ लिया है। चौका, बेहतरीन शॉट बल्लेबाज द्वारा। गेंदबाजों को ज्यादा अनुशासन से गेंदबाजी करनी होगी अब। करारा शॉट बल्लेबाज का और ये 6 रन। काफी तेज दौड़ लगाई है पहले रन के लिए। क्या 2 रन मिलेंगे यहां पर?
ओ, बल्ले का किनारा लगा। गेंदबाज यहां पर बहुत ही उत्साहित, लेकिन अंपायर ने दिया not out और वो अंपायर के डिसीजन से सहमत है। ओ, बहुत ही बढ़िया गेंदबाजी का प्रदर्शन गेंदबाज द्वारा। बल्लेबाज जरूर पिछली गेंद के बारे में सोच रहे होंगे। तो बहुत ही बेहतरीन गेंदबाजी, बल्लेबाज को बिल्कुल परेशान करते हुए यहाँ पर गेंदबाज अच्छी लय में लग रहे हैं। क्या ये विकेट ले पाएंगे? चलिए देखते हैं। स्टेडियम दर्शकों से पूरी तरह से भरा हुआ है और क्रिकेट का आनंद उठा रहे हैं। शॉट पर नियंत्रण नहीं रख पाए बल्लेबाज। गेंदबाजी में बदलाव, तेज गेंदबाज वापस आते हुए। काफी संभल कर खेल रहे हैं बल्लेबाज, लंबी इनिंग्स खेलना चाहते हैं। ओ, बहुत ही बढ़िया गेंदबाजी का प्रदर्शन गेंदबाज द्वारा। बल्लेबाज जरूर पिछली गेंद के बारे में सोच रहे होंगे। बहुत सुंदर खूबसूरत शॉट 4 रन के लिए।
जब ये फुल फॉर्म में होते हैं गेंदबाजों के छक्के छुड़ा देते हैं। आसानी से खेला है एक रन के लिए। बढ़िया अपील और ये आउट, बढ़िया पिकअप एंड थ्रो। बल्लेबाज पेविलियन का लंबा रास्ता तय करते हुए। समझ नहीं आया हमें क्या करना चाहते थे बल्लेबाज, इन्हें वापस पवेलियन लौटना पड़ेगा। आसानी से 2 रन मिल सकते हैं यहां। वाइड थ्रो खिलाड़ी द्वारा। धीमी गेंद इस पिच पे एक अच्छा विकल्प होगा। अच्छा शॉट, बस सिंगल ही मिलेगा। गैप में खेलने की अच्छी कोशिश, लेकिन फील्डर वहां मौजूद। बढ़िया लीव, काफी बारीकी से गेंद को देखा और जाने दिया। अब तेज गेंदबाज अटैक में और ये 6 रन। दर्शकों में किसी को लेना पड़ेगा ये कैच। दोनों बल्लेबाज एक दूसरे को मुबारक देते हुए अपनी जीत की खुशी मनाते हुए।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।